तीसरा फैसला लिया पिछड़े वर्ग का कमिशन रद कर दिया चौता फैसला किया पिछड़े वर्ग के लोगों को एक नए पैसे का बजेट नहीं दिया जाएगा पाच्वा फैसला लिया पिछड़े वर्ग के बच्चों को जो वजीफा मिलता था पढ़ने लिखने में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलर्शिप मिलती थी वो साड़े चार साल होग एक नहया पैसा नहीं दिया इसका मतलब ये है पिछड़े वर्ग का ही प्रधान मंत्री पिछड़े वर्ग के विरोध में काम कर ला है इस्वाभाविक तो नहीं कहा जा सकता मगर ये एक उधारण है कि वास्तविक सत्ता ननिंद्र मोदी के नियंतरण में नहीं है वास्तविक सत्ता आरेशच के ब्रामनों के पास है आप लोगों को एक और खास जानकारी मैं आपको बताना चाहता हूँ केंद्र में जितने भी मिनिस्टर कैबिनेट है राजमंत्री है वो हर मंत्री का राजमंत्री का जो पीए है वो आरेशच का ट्रेन कारे करता है अगर मिनिस्टर को किसी को मिलना है तो वो आरेशच का जो पीए है वो जब तक अनुमती नहीं देगा कोई आदमी मिनिस्टर को नहीं मिल सकता है आप लोगों को जानकारी नहीं है ये सारी बातों की मगर ये बात वास्तवित्ता है ये उधारण में केवल आप लोगों को अनकी विरोध में जाकर भारत पर कब जाकर लिया दूसरे उधारण है कि जो लोकतंत्र है उसको भी ब्रामनों ने हाईजाक कर लिया लोकतंत्र चार पिलर पर खड़ा है विधाई का पर ब्रामनों का कबजा 2009 में 375 सीटों पर कबजा था और 2014 में 411 सीटों पर कबजा है कारिय पालिका में I.S. I.P.S. I.R.S. अधिकारियों में 79.2 परसेंट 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 परसें कब जा कर लिया ऐसी situation में हमारा पुली चोकी में यफायर नोन नहीं होता साधारन लोगों की छोड़ो सीखो का Chief Minister Captain है बरगाडी में गुरुगरंद साथ की बेद भी हुई और Justice रजी सिंग ने सारा report दिया सबूत दिये, गवा दिये इसके बावजूद भी अवायर रखल नहीं हुआ इस सिद्ध होता है सारा का सारा कब्जा उन्होंने कर लिया है इस परस्तिती में अगर बदलाओं करना है तो हम सब लोगों को 85% लोगों को एकटा होना होगा आज हम 85% लोग है उसमें शडूल कास के ओपर अन्या हो रहा है शडूल टाइप के ओपर अन्या हो रहा है पिछड़े बर के ओपर अन्या हो रहा है और माइनोरिटी कडियंती के ओपर अन्या हो रहा है मुसल्मानों पर अन्या हो रहा है सीकों पर अन्या हो रहा है क्रिचनों पर अन्या हो रहा है बुदिश पर अन्या हो रहा है जैन पर अन्या हो रहा है लिंगायकों पर अन्या हो रहा है सारे के सारे लोगों पर अन्या हो रहा है सारे लोग अन्या के विरोग में लड़ रहे है मगर किसी को सबलता नहीं मिल रही है सबलता क्यों नहीं मिल रही है इसलिए नहीं मिल रही है क्योंकि हम अलग अलग लड़ रहे है शडूल कास अलग लड़ रहे है शडूल टैप अलग लड़ रहे है और OBC अलग लड़ रहे है माइनरिटी अलग लड़ रहे है मुसल्मान अलग लड़ रहे सीक अलग लड़ है, क्रिचन अलग लड़ है, बुदिस्ट अलग लड़ है, जहन अलग लड़ है, लिंगायत अलग लड़ है, सारे के सारे लोग अलग अलग लड़ है, जब तक हम अलग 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 लड़ते रहेंगे, हम लोगों को सबलता मिलने वाली रही है, अभी चार म प्राइनी से जाबा समय हो गया गुरुकरंच साथ की बेदभी के विरोध में बरगारी में लोग बैटे हुए दरने पर मगर कोई सुन्वाई नहीं हो रहे कोई फैसला नहीं हो रहा है इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि आइसोलेशन में अलग अलग लड़ाई लड़ने से सफलता मिलने वाली नहीं है हम सब लोगों को एkhटा होकर ये लड़ाई लड़नी होगी अगर हम एकटा होकर ये लड़ाई लड़ते है तो हमें सफलता 200% गैरंटी से मिलने की संभावना है ए परिवर तन्यात्रा इसी लिए निकाली गई है आजाभी के अंदुलन में ब्रामन लोग हम लोगों को कह देते हैं कि अंग्रेजों की एक पॉलिसी है बाटो और राज करो बास सही थी अंग्रेजों ने हिंदों और मुसल्मान दो हिस्तों में लोगों को बाटा दे और ब्रामनों ने छे हजार जाती के टुकड़ों में बाटा शेडूल कास की सत्रा सो जाती है शेडूल ट्राइब की नौ सो जाती है पिषडे वर की तीन हजार साथ सो दरताली जाती है गिन्ती करों छे हजार से ज़्यादा हो जाता तो ब्रामनों ने छे हजार जाती के टुक्रों में हम लोगों को बाटा आप सुनकर हैरान हो जाओगे कि जिन ब्रामनों की साड़े तीन परसेंट संक्या है उनकी पाँच पाँच नैशनल लेवल की पार्टी आए नैशनल कॉंग्रेज ब्रामनों की पार्टी चटर जी, मुगर जी, बेनर जी, गोकले, तीले, कागर का इनों ने बनाई दूसरी राश्कियस्तर की बड़ी संगटना आरेशस 1925 में ब्रामनों ने बनाई 1925 को श्रीपाद अमरू टांगे ने भारत की कम्मिनिस्ट पार्टी बनाई ये डांगे कोकले नस्तर ब्रामन था फिर मार्सवादी कम्मिनिस्ट पार्टी EMS नम्बुदरी पार्ट एक केरला का नम्बुदरी ब्रामन है उसने बनाई चोथी पार्टी भारतिय जनता पार्टी ये आरेशस के ब्रामनों ने बनाई पाचवी त्रुणमोर कॉंग्रेज मंता बेंगर जी बंगाली ब्रामन ये नोंने बनाई पाच-पाच नैशनल लेवल की पार्टीया केवल साड़े तीन परसेंट ब्रामनों की मुसलमान बंदरा परसेंट है उनकी एक भी पार्टी नहीं साड़े तीन परसेंट लोगों की पाच-पाच नैशनल लेवल की पार्टीया है और इनी लोगों का भारत पर राज है कॉंग्रेज आती तो BJP आती थै BJP जाती थैं कॉंग्रेज आती है 99 में पंडित अडल-बियाई वाजपई की सरकार थी 2004 में चुना हुआ, Congress आई, 2009 में चुना हुआ, Congress आई, 2014 में चुना हुआ, बीजेपी आई एनिक बीजेपी जाती तो कॉंग्रेस आती एक कॉंग्रेस आती तो बीजेपी आती एक ब्रामन की पार्डी जाती दूसरे ब्रामन की पार्डी जाती पहरे ब्रामन की पार्डी आती ए नाम नब्रा मन जाता भी नाम नब्रा मन जाता भी नाम नब्रा मन जाता ए नाम नब्रा मन जाता खाशिराम जी कहा करते थे एक नागनात है एक सापनात है नागनात के पास जहर है सापनात के पास भी जहर है अगर हम BJP को अपना ले तो जहर से मर जाएंगे और कांग्रेस को अपना ले तो जहर से मर जाएंगे अभी इन ही लोगों का देश पर आजिए ऐसे परस्तिती में जो परिवर्तन है अगर लाना है तो परिवर्तन के लिए बरामनों ने छे हजार जाती के टुकड़ों में जिन लोगों को बाटा उन बाटे हुए लोगों को जगाना होगा जगे हुए लोगों को जोड़ना होगा जोडे हुए लोगों से शक्ति का जिर्बान करना होगा और शक्ति के बल पर अजादी का आंदोलन चलाना होगा जिस तरह से अंग्रे लोग को भारत के सारे लोग इकटा होकर उनसे अजादी हासिल की उसी तरह से अंग्रे की तरह ब्रामनों से भी अजादी हासिल करने होगी सीखों ने गुलामी से आजादी हासिल करने के लिए कांग्रेस का साथ दिया ये सीखों की या मास्टर तारा सिंग की गलती थी क्योंकि गुरू ने मजलुमों का साथ दिया था और मास्टर तारा सिंग ने जालिमों का साथ दिया मैं तो गुरुगरंसाथ का बहुत ज़्यादा गहरा अद्देन नहीं किया मगर गुरुओं की जो लेराई मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ तो गुरुओं उने मजलुमों का साथ दिया जिस पर अन्या हुआ उसके समर्थ अनितलर उठाई मगर मास्टर ताहरा सिंग ने जालिव गुरामन हजारों सालों के जालिम लोग है उनका साथ दिया सीखों के साथ जो धोका हुआ गुरुओं का रास्ते पर ना चलने का नतिया है जालिमों को साथ देने का नतिया है इसलिए मैं ये आप लोगों को अनिरोद करता हूँ मजलूम और मजलूम का इत्तिहाद काइम करना होगा जालिम से एक राजादी हासिल करना चाहते हो रास्ता है रास्ता क्या है मजलूम और मजलूम का इत्तिहाद इत्तिहाद का मतलब है एक्ता कायम करनी होगी और इस एकता के द्वारा जो बल जो शक्ति हम आसिल करेंगे क्योंकि जो ताकत्वर लोग है जिनके पास साही सप्ता है देखो राजनीतिक सप्ता ब्रामनों के नियंत्रण में आर्तिक सप्ता ब्रामनों के नियंत्रण में मिलिटी की सक्ता ब्रावनों के नियंतरण में एजुकेशन की सक्ता ब्रावनों के नियंतरण में सारी सक्ता उनके नियंतरण में एड्मिनिस्टेटि पावर उनके नियंतरण में जुडिशियल पावर उनके नियंतरण में सारी सक्ता उनके नियंतरण में है जिनकी नियंद्रन में सारी सप्ता होती है वो लोग जालिमाना हरकत करते है अन्याय करने वाली हरकत करते हैं दरबार साहब पर हमला इस बात का सबूत है इसलिए इनके वोद में मजलूम और मजलूम का इत्धाद कायम करना होगा एकता कायम करनी होगी और इन जालिमों से आजाबी हासिल करने की लड़ाई लड़नी होगी ये काम करनी के लिए हम लोगों ने सारे देश के लोगों को जगानी जोड़ने के लिए परिवर्तनी आतरा निकाली है इस परिवर्त नियातरा को या इस अंदोरन को आप समी लोग साथ सयोग करेंगे इस आश्यों विश्वास के साथ वाई गुरुजी का खाल्चा वाई गुरुजी की फते मैं बहुत अन्वादी है वाड़ा सार्यादा जिनने इत्यागे वाउन विश्राम जी दे बिचार सुने है वोने जातरा जड़ी है ये गुरुदास पर जा रही है खानुमान चौंग देविच कलसी पहले सागावती पहुंचेगी जड़े साथी भी इस जातरा नाल जाना चांदे है वो इस जातरा नाल जड़ी आसमे ले जासे में वाई गुरुजी का खालसा वाई गुरुजी का खालसा